Hi guys, welcome to ITITEACHING। आज बात करने वाले हैं फाइल के बारे में। फाइल को हमने आपको फर्स्ट लेक्चर में बता दिया था कि फाइल क्या है, उसके बारे में हमने आपको एक एक करके क्लियर कर दिया था कि फाइल होता क्या है, फाइल को कैसे मतलब क्या नाम से जानते हैं, फाइल को मटेरियल क्या है, फाइल का क्लासिफिकेशन क्या है, हमने आपको सारा चीज़ क्लियर कर दिया था लेक्चर नंबर वन में फाइल के। अगर वो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर किया था कि अकॉर्डिंग टू शेप, यानी शेप के अनुसार कितने प्रकार की फाइल होती हैं, ग्रेड के अनुसार कितने प्रकार की होती हैं, कट के अनुसार कितने प्रकार की होती हैं, इतने मैंने आपको चारों तरफ से मतलब क्लियर करके अच्छे तरीके से समझा दिया था। वो आपको डाउट क्लियर हो गया होगा कि फाइल क्या है, फाइल के बारे में आपने अच्छे से समझ लिया होगा रेती। तो आज हम फाइल का मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी तरीका। यानी आपने अगर फाइल के बारे में जान लिया और फाइल के बारे में जानने के बाद होता क्या है कि जब हम वर्कशॉप में जाते हैं फाइलिंग करने के लिए, तो वहाँ पे फाइलिंग करने के लिए जब जाते हैं तो आप लोग देखे होंगे कि मैंने बहुत से ट्रेनीज को देखा है कि फाइल को चलाने का तरीका नहीं है। यानी वर्कशॉप में प्रैक्टिकल करने गए, प्रैक्टिकल करने के दौरान हमने देखा कि उनको तरीका नहीं है, मेथड यानी कि पता ही नहीं रहता कि मतलब किस प्रकार से कब मटेरियल को कैसे काटा जाता है, कब हम फिनिश के लिए कौन सा मेथड तरीका लगाएंगे और कब हम आपको रफ मटेरियल काटना है तो कौन सा तरीका लगाएंगे। इसके बारे में आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करके आपको बता रहा हूँ कि मेथड यानी तरीका कितने प्रकार के होते हैं, कैसे आप अपने फाइल मतलब जॉब को अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो तीन विधियाँ होती हैं मेथड ऑफ फाइलिंग के बारे में। पहले सर्वप्रथम जानते हैं मेथड यानी कि तरीका कितने प्रकार से क्या तरीका है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसे आपको पहले पहला विधि आपका है स्ट्रेट फाइलिंग, आप लोग देख रहे होंगे स्ट्रेट फाइलिंग, और दूसरा आपका क्रॉस फाइलिंग और तीसरा है ड्रा फाइलिंग। तो एक एक करके पहले हम समझते हैं। पहले हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेट फाइलिंग। स्ट्रेट मतलब सीधा। इस विधि में क्या होता है कि जाब को हम क्या करते हैं, वाइस के सामने खड़ा होकर हम लंबाई और चौड़ाई में फिनिशिंग करते हैं, यानी जाब को मटेरियल काटते हैं। आप लोग इसमें मैं आपको चित्र के माध्यम से समझाता हूं। जैसे आप एक ब्लॉक ले लिए, एक ब्लॉक ले लिए और इसको आपको फाइलिंग करना है। तो फाइलिंग करना है तो सपोर्ट that एक फाइल है आपका, ये फाइल हो गया, इस पर तिथ कटे हैं, आप लोग देख रहे होंगे। यानी कि इस विधि में क्या करते हैं, स्टेट यानी कि वाइस के सामने खड़े होकर, ये आपका ये जो वाइस है क्लैंप कर दिया हमने जाब को, और वाइस के सामने खड़े होकर हम क्या करते हैं, लंबाई में लंबाई में हम क्या करते हैं, कटिंग करते हैं, और विड्थ में भी कटिंग करते हैं। दोनों मेथड में हम क्या करते हैं, जाब को अधिक मटेरियल काटना है जब हम, तो सीधा सीधा हम क्या करते हैं, लम जाब के मतलब वाइस के सामने खड़े होकर हम स्ट्रेट फाइलिंग करते हैं। चित्र के माध्यम से भी देख रहे होंगे आप लोग। तो इस विधि में स्ट्रेट फाइलिंग का ये प्रोसीजर है, इसमें हम लंबाई चौड़ाई में फाइलिंग करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं क्रॉस फाइलिंग। क्रॉस मतलब होता है तिरछा, इसको क्या कहते हैं, डायनागोनल फाइल बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इस फाइल में हम क्या करते हैं कि जाब के सरफेस पे कर्ण में चलाते हैं। जैसे आपका एक फाइल ए हो गया और दूसरा फाइल ए हो गया, यानी कर्ण में चलाते हैं, इसको बोलते हैं डायनागोनल फाइल। इसमें क्या होता है कि डायगोनल फाइल में, डायगोनल फाइल इसमें इस विधि में हम क्या करते हैं कि जाब को जब क्या करते हैं बीच में, जब हमको बीच में कभी-कभी हम जब फाइलिंग करते हैं, आप लोग देखे होंगे फाइल करते हैं जब, तो क्या करते हैं बीच में जाब मटेरियल उठ जाता है और किनारे किनारे मटेरियल को क्या होता है डाउन हो जाता है। तो उस विधि में हम क्या करते हैं क्रॉस फाइलिंग का प्रयोग करते हैं कि ताकि जाब हमारा इस फेस से लगा इस फेस तक बिल्कुल समानांतर कटिंग हो और सही तरीके से मेरा कटिंग क्रिया पूरी हो। होता क्या है कि जब हम क्या करते हैं, जब फाइल हम करते हैं तो फाइलिंग करने के दौरान मेरा हैंड मतलब हाथ का जो हैंड होता है, हाथ का प्रेशर बराबर इक्वल समान नहीं रहता। तो वो क्या होता है, कभी मेरा प्रेशर यहाँ लग जाता है और कभी प्रेशर यहाँ लग जाता है, तो जो किनारे वाले भाग होते हैं जल्दी घिस जाते हैं और बीच वाला भाग जो होता है हो जाता है आपका उभर जाता है। इस विधि में क्या करते हैं, क्रॉस फाइलिंग में करके हम दोनों भाग को हम क्या करते हैं समानांतर लाते हैं। तो आपका हो गया डायगोनल फाइनल, इस विधि को बोलते हैं। दोनों चीज़ में इसमें क्या है, लंबाई चौड़ाई में करते हैं, इसमें क्रॉस में करते हैं। ये दोनों चीज़ आपको क्लियर हो गया। इससे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। मैं आपको थ्योरी में एक एक करके स्टेप बाय स्टेप और विस्तृत करके बताता हूँ कि ताकि आपका जिससे क्वेश्चन क्रिएट होते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं कि क्वेश्चन देखिए, मैंने आपको थ्योरी का क्वेश्चन के बताने के बाद मैंने आपको ये चीज़ बोला था कि थ्योरी ऐसी चीज़ है जो कि आप ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन कितना भी रटिए, जब तक आपको थ्योरी बेसिक थ्योरी क्लियर नहीं है तब तक आप क्वेश्चन को नहीं बना सकते हैं। तो इससे आपका क्लियर हो गया। लास्ट चलते हैं आपका, देखते हैं draw draw filing. Draw filing में मतलब क्या होता है, इस फाइलिंग का प्रयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ पे फिनिशिंग कार्य का आवश्यकता हो। फिनिशिंग कार्य, जैसे फिनिशिंग मतलब ये हो गया कि जैसे हम मटेरियल कटिंग कर लिए, अब आपको मटेरियल को पूरा समनन समतल बना दिए, अब आपको क्या करना है, एक्यूरेट साइज में बनाना है। तो उसमें मतलब क्या करते हैं, इस वाले मेथड में क्या करते हैं, जब हम फाइलिंग करते हैं तो वहाँ पर आप लोग देखेंगे फाइल में क्या होता है कि हैंडल लगा होता है, जो भाग में हैंडल लगा होता है इस वाले भाग को हैंडल को निकाल देते हैं और फाइल को हम दोनों विधि से क्लाइंब करते हैं। हाथ में दोनों विधि से हम एक आने की पॉइंट की तरफ एक हैंडल की तरफ पकड़ के हम क्या करते हैं, ड्रा मतलब आगे पीछे फाइलिंग करते हैं। इसमें क्या होता है, मेरी जो सतह होती है, वर्क वर्क का जो सतह होती है ब्लॉक का, उस वह पूरी बराबर तक समानांतर हो जाती है। लास्ट में फिनिशिंग करने के लिए हम ड्रा फाइलिंग का प्रयोग करते हैं। चित्र के माध्यम से आप लोग देख रहे होंगे और क्लियर भी हो गया होगा एक एक चीज़ कि किस मेथड में कौन सी फाइलिंग का उपयोग किया जाता है। आशा करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे। अब नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं टेपर ऑफ फाइलिंग।
टेपर ऑफ फाइलिंग से क्या समझते हैं, इस विधि को जानने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि देखिए, मैं टेपर ऑफ फाइलिंग आपको मैं शुरू में भी बता दिया था जब लेक्चर नंबर वन में कि जो भी फाइल है वो क्या है आपका पूरी लंबाई में क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि हैंड फाइल को छोड़कर और जितनी भी फाइल है आपका दो बटे तीन भाग में क्या होता है समानांतर और एक बटे तीन भाग में क्या होता है टेपर होता है। मैंने आपको बताया था लेक्चर नंबर वन में। तो उसी को आप बोलते हैं टेपर ऑफ फाइलिंग। होता क्या है कि टेपर आने की जो जैसे आप सपोर्ट that मैं चित्र के माध्यम से क्लियर कर रहा हूँ आपको कि ये आपका एक फाइल हो गई, आपका ये फाइल हो गई, जैसे ये आपका फाइल हो गई, ये आपका हो गया टेपर ऑफ फाइलिंग। यानी कि ये जो लोग भाग जो है यहाँ से यहाँ तक पूरा समानांतर होता है, ये दो बटे तीन में क्या होता है समानांतर होता है, और ये वाला जो पॉइंट का भाग होता है एक बटे तीन में आपका क्या होता है टेपर में होता है। और इस भाग वाले पूरे फेस पे आप तो जानते हैं तीत कटा होता है। और इसमें क्या होता है कि टेपर क्यों रखते हैं, टेपर का रीज़न क्या है। टेपर का रीज़न का मतलब ये है कि जितनी मेरी फाइल है ये चौड़ाई है, चौड़ाई से अधिक वाले भाग को हम क्या करते हैं टेपर के द्वारा हम क्या है फाइलिंग कर सकते हैं। इस टेपर का पर्पज ये है। तो इससे आपका टेपर ऑफ फाइलिंग क्लियर हो गया होगा कि टेपर ऑफ फाइलिंग से क्या समझते हैं, यानी कि फाइल के क्या होता है जो पूरी लंबाई में एक बटे तीन भाग में टेपर होता है और दो बटे तीन भाग समानांतर होता है। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। आप नेक्स्ट चलते हैं convexity of file. Convexity of file से क्या समझते हैं, इससे क्या होता है, ये फाइल में कहाँ होता है, इसको बारे में जानते हैं। कन्वेक्सिटी जब होता है, जब अभी आप कभी देखे होंगे फाइल को, एक फाइल को लिया हमने और उसको हमने फाइल को सीधा ऐसे किया, सपोर्ट that आपका एक फाइल हो गया मान लीजिए, सीधा ऐसे किया और आप देखेंगे उस फाइल को ध्यान से कि उसके पूरे भाग जो होते हैं पूरे समानांतर नहीं होते हैं और बीच में भाग क्या होता है उभड़ा होता है, पूरी भाग में क्या होता है उभड़ा होता है बीच में, बीच वाला एरिया। उसको क्यों रखते हैं कन्वेक्सिटी, यानी कन्वेक्स, यानी कन्वेक्स मतलब उत्तलता, यानी क्यों रखते हैं कि जब हम क्या करते हैं फाइल को जब हम हाथ के द्वारा चलाते हैं तो मेरा क्या होता है हाथ का प्रेशर बराबर नहीं होता। अगर बराबर अगर पूरा अगर मटेरियल को अगर जैसे बराबर अगर मेरा हाथ का प्रेशर लगता है तो क्या होता है, अगर फाइल में हम कन्वेक्सिटी का क्या मतलब है, क्या पर्पज है, ये क्वेश्चन कई दफ़े एग्जाम में पूछता है। इसका पर्पज ये है कि अगर मेरी पूरी फाइल अगर समानांतर रहेगी, अगर कन्वेक्सिटी यानी उत्तल बीच में नहीं रहेगा, उभरा भाग नहीं रहेगा, तो क्या होगा कि उसमें पूरी मेरा जो हाथ का जो प्रेशर है वो आपके पूरे मटेरियल को पे पकड़ागा पकड़ेगा और आप क्या अच्छे तरीके से फाइल को मटेरियल को रिमूव नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब पूरे दांत अगर पकड़ेंगे मेरे फाइल को, अगर जाब को, तो उस समय क्या होगा, अगर सपोर्ट दैट मैं आपको यहाँ एक ब्लॉक बना के दिखाता हूँ। जैसे आप यहाँ पे ये क्या है कि पूरे जब हम हैंड फाइलिंग कर रहे हैं तो पूरे भाग को जब ये पकड़ रहा है मटेरियल, तो आप अच्छे से क्या करेंगे, आप फाइलिंग नहीं कर पाएंगे, आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी। तो कन्वेक्सिटी का मतलब ये है इसमें जो बीच वाले उभड़े वाले भाग होते हैं तो वो पहले पकड़ में आते हैं, बाकी भाग को छोड़ देता है। उसमें ये होता है कि हमको कम और आसानी से फाइलिंग कर सकते हैं, इसलिए फाइल में क्या होता है, कन्वेक्सिटी ऑफ फाइल रखते हैं। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई है कन्वेक्सिटी ऑफ फाइल का। अब नेक्स्ट चलते हैं पिनिंग ऑफ फाइल। आप लोग देख रहे होंगे पिनिंग ऑफ फाइल। पिनिंग मतलब क्या होता है, फंस जाना। जैसे आप पिनिंग ऑफ फाइल कैसे होता है, ये क्या है डिसएडवांटेज यानी हानि क्या है, मतलब क्या है फाइल में पिनिंग कैसे हो जाती है। जब हम किसी मटेरियल को यानी नर्म धातु की, नर्म धातु की जब हम क्या करते हैं, फाइलिंग करते हैं, तो उस समय क्या होता है कि दांतों के बीच में क्या होते हैं उसके मटेरियल यानी जो कटिंग होते हैं, कटिंग के चिप्स यानी उसमें फंस जाते हैं और फाइल का कटिंग क्रिया बंद हो जाता है और फाइल वो कटिंग नहीं कर पाती, तो उसे हम पिनिंग ऑफ फाइल बोलते हैं। होता क्या है कि दांतों के बीच में, ये आप लोग देख रहे होंगे, दांतों के बीच में जब नर्म धातु की जब हम फाइलिंग करते हैं तो दांतों के बीच में फंस जाता है मटेरियल, और मटेरियल के कारण वो क्या होते हैं, इसके जो दांत होते हैं ये आपके भर जाते हैं और वह फाइल कटिंग नहीं कर पाती, तो इसलिए इसको हम पिनिंग ऑफ फाइल बोलते हैं। आशा करते हैं आप लोग को क्लियर हो गया होगा पिनिंग ऑफ फाइल। अब नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं फाइल कार्ड। फाइल कार्ड क्या है इसके बारे में जानते हैं। फाइल कार्ड मतलब वही जो आप अगर फाइल कार्ड को नहीं समझ पा रहे हैं तो समझिए एटीएम कार्ड। एटीएम कार्ड में क्या करते हैं कि आप लोग जानते हैं एटीएम में पैसा, अगर आपके पास कार्ड है तो एटीएम में डालें और पैसा को आप क्या करें, निकाल लिए। तो मतलब सेम उसी तरह का से मेरा समझाने का तरीका था कि फाइल कार्ड के द्वारा क्या करते हैं, फाइल मतलब एक कार्ड होता है, कार्ड मतलब एक लकड़ी का गुटका होता है, उसमें तार लगे होते हैं, ये भी एक निकालने का कार्य करता है और एटीएम से भी पैसा निकालते हैं। ठीक है, फाइल कार्ड के द्वारा क्या करते हैं, किसी मटेरियल को हम क्या करते हैं, जो मटेरियल मैंने बताया फंस गया था दांतों में, तो उसको हमको रिमूव करने के लिए, हटाने के लिए फाइल कार्ड का प्रयोग करते हैं। एक तार का ब्रश होता है और इसके द्वारा हम फाइल को दांतों की सफाई करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं आगे, स्पेसिफिकेशन यानी विवरण। विवरण क्या है इसके बारे में जानते हैं। आपको मैं विवरण में समझाता हूँ कि जैसे आपको कोई भी सामान को परचेज करना है, मार्केट से लाना है, जैसे आप एक अगर मोबाइल लेने जाते हैं तो बोलते हैं दुकानदार से कि मतलब मोबाइल हमको एक चाहिए, सैमसंग कंपनी का चाहिए, नोकिया का चाहिए, चाहे जो भी चाहिए, जो भी कंपनी का चाहिए, नाम बता दे। दुकानदार आपसे बोलता है ठीक है चाहिए, तो उसको पूछता है आपको कि हाँ उसका बैटरी बैकअप कितना होना चाहिए, कैमरा कितना होना चाहिए, यानी सब आपसे क्या होता है, कुछ आपसे आइडिया लेता है, तो आप क्या बोलते हैं, बताते हैं।
सेम उसी प्रकार क्या होता है स्पेसिफिकेशन में आपको क्या होता है विवरण में कि आपको कोई भी सामान अगर फाइल लेने जा रहे हैं तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, उसका बताना पड़ेगा कि कितनी लेंथ तक की साइज का चाहिए फाइल, कौन सा शेप होना चाहिए। तो आपका फ्लैट फाइल है। अब मैंने आपको देखो इतना चीज़ बता दिया है कि स्पेसिफिकेशन में यानी लेंथ, शेप, ग्रेड, कट और कंपनी का नाम। मेरे समझाने का तरीका यह था कि शेप यानी कौन सा शेप होना चाहिए फ्लैट फाइल, और कट में क्या होना चाहिए, ग्रेड, कौन सा ग्रेड होना है, सेकेंड कट का ग्रेड होना चाहिए, और कट में क्या होना चाहिए, डबल कट होना चाहिए, और कंपनी क्या है, हिंदुस्तान, चाहे जो भी कुछ है। सेम उसी प्रकार कोई भी सामान जब आप लेने जाते हैं तो उसके बारे में क्या होता है, विवरण पूछा जाता है कि कौन सा किस पर्पज के लिए आपको कार्य के लिए चाहिए। आप लोग समझ गए होंगे स्पेसिफिकेशन, आशा करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं स्पेशल। स्पेशल क्या है? स्पेशल वह चीज़ है जो लोग स्पेशल होते हैं, काम के लिए स्पेशल। ये स्पेशल नाम इसलिए रखा गया है कि जैसा भी काम हो उसके लिए स्पेशल फाइल, यानी वह कार्य जो है उसी के लिए हो, दूसरे के लिए ना हो, इसलिए स्पेशल का दर्जा इसलिए दिया जाता है। तो स्पेशल मतलब ये हो गया आपका कि ऐसी फाइल जिसके द्वारा वही कार्य किया जा सके जो उसके लिए बना हो, उसको हम स्पेशल फाइल करते हैं। ये फाइल बहुत कम ही प्रयोग में लाई जाती हैं, ज़्यादा जहाँ पर क्रिटिकल काम हो वहाँ के लिए स्पेशल फाइल कार्य के अनुसार बनाई जाती हैं। तो इसके निम्न प्रकार हैं, देख लीजिए आप लोग। जैसे आपका हो गया क्रॉसिंग फाइल, बैरट फाइल और टिंकर्स फाइल और क्रॉस कट फाइल और मशीन्स फाइल, मशीन फाइल। तो मशीन फाइल में बहुत टाइप्स की फाइल आती हैं और जितने फाइल आपके हैं स्पेशल यानी वर्क के अनुसार एक स्पेशल फाइलों का प्रयोग करते हैं। तो इसके बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है स्पेशल फाइल के बारे में। इससे ज़्यादा जो होता है मेथड तरीका जो होता है आपका, जो स्पेसिफिकेशन, क्लासिफिकेशन जितने भी सब होते हैं जहाँ से क्वेश्चन क्रिएट होते हैं, मैंने एक एक करके आपको डिस्कस कर दिया और अच्छे तरीके से फाइल को बताया। अगर आपने पूरी वीडियो को अगर अच्छे से देखे होंगे तो आपको मैं आशा करता हूँ कि ये क्लियर हो गया होगा फाइल हैंड कटिंग टूल में, और आपको कोई भी डाउट नहीं रही होगी। फिर आपको जैसे ही भी होगा मैं आपको नेक्स्ट हैंड कटिंग टूल में जो भी अब ऑब्जेक्ट नेक्स्ट सब्जेक्ट बनेगा मैं उसमें आपको, आपको ला के डिस्कस करूँगा। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.